नमस्कार मित्रों, मैं हूं Zankhana. I am welcoming you to my channel Life Skill Forum. आज का जो वीडियो है वो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि मैं रेकमेंड कर रही हूँ एक प्लेस जो कि सिचुएटेड है near Kevadia in Narmada district in Gujarat state. अगर आप 2-3 डेज़ के लिए अपनी मतलब घूमने का प्लान कर रहे हो तो मैं रेकमेंड करना चाहूँगी ये प्लेस, जो प्लेस है statue of unity. आप सबको तो पता ही चल गया होगा। तो the magnanimous Statue of Unity is world's tallest statue situated near Kevadia in Narmada district in Gujarat state. It is the tribute to the Iron Man Sardar Vallabhbhai Patel, who is the independent India's first Home Minister and also the Deputy Prime Minister. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये वीडियो के इंडेक्स में मैं बताना चाहूँगी कि मैं ये वीडियो में कवर कर रही हूँ कि प्रॉपर प्लानिंग आपको कैसे करना चाहिए, कितने दिन लेके जाना चाहिए, कौन कौन सी प्लेसेस आपको देखनी चाहिए, आपका बजट पर पर्सन कितना रखना चाहिए, अकोमोडेशन है, आपका बजट प्लानिंग है, और अगर आप कम डेज़ लेके जा रहे हो तो कौन कौन से प्लेसेस आप घूम सकते हो पहले प्रायोरिटी में, क्योंकि statue of unity ऐसा प्लेस है वहाँ पे घूमने के लिए बहुत सारी प्लेसेस है। तो आपको ऐसे मिनिमम 3 डेज़ तो चाहिए ही, तो आप शांति से ओवरऑल सभी प्लेसेस आप अच्छे से घूम सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरा पहला पॉइंट रहेगा do proper planning. तो ऐसे तो नॉर्मल है, हम कहीं पे भी घूमने जाते हैं तो प्लानिंग करने ही जाते हैं, तो यहाँ पे भी आपको अच्छे से प्लानिंग करना पड़ेगा कि आप कैसे जा रहे हो, मतलब ट्रांसपोर्टेशन कैसे रहेगा आपका, आपका बजट कितना रहेगा, आपको अकोमोडेशन कहाँ पे बुक करना है, ये सभी प्रॉपर प्लानिंग का एक मतलब पार्ट है। तो प्रॉपर प्लानिंग करके जाइए so that you will not face any discomfort. तो अगर आप statue of unity जा रहे हो तो मैं आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये डे वाइज प्लानिंग है कि मैंने एक्चुअली ये टेबल बनाया है जो कि डे वाइज प्लानिंग है। डे 1 में आप कहाँ पे घूमने जा सकते हो, डे 2 पे आप कहाँ पे घूमने जा सकते हो और डे 3 पे आप कहाँ पे घूमने जा सकते हो। सो that वो प्लानिंग के हिसाब से आप जाएंगे तो पूरी प्लेसेस कवर हो पाएगी। ये प्लानिंग में आप प्लेसेस डे 2 में है वो डे 1 में भी ले सकते हैं एज़ पर your conveniency. मेरा दूसरा पॉइंट है prepare budget per person. Actually Statue of Unity normally थोड़ा सा महंगा है, नॉर्मल चीज़ें वहाँ पे थोड़ी सी महंगी मिलती है, तो आप अपना बजट प्रिपेयर करके जाइए। अगर मतलब आप दो लोग जा रहे हो और पर पर्सन 5000 आ रहे हैं तो 10,000 का प्लानिंग लेके जाइए। तो आप मेरी वीडियो देखिए, मैं एक्चुअली टोटली statue of unity की सीरीज़ लेके आ रही हूँ। तो ये वीडियो के बाद आपको दूसरी वीडियो मतलब प्लेसेस वाइज मिलेगी, जैसे statue of unity, उसका ज़ू हो गया, उसकी अदर प्लेसेस हो गई। तो मैं ये वीडियोस शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ, सो that जिसको प्रॉब्लम फेस कर रहा है कि वहाँ जाने से पहले आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए, तो वो मैं पूरी वीडियो में इंक्लूड करूँगी। तो ये मेरी वीडियो है वो पूरी देखना और मेरी सीरीज़ भी statue of unity वाली आप पूरी देखिएगा। तो मेरा थर्ड और इम्पोर्टेंट मतलब पॉइंट है कि आप ज़रूरी जो इम्पोर्टेंट नोट्स है वो ज़रूर से देख के जाइएगा, क्योंकि कोविड-19 की सिचुएशन के बाद बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे चेंज हो गई है। जैसे कि offline tickets can not be like book, वो सभी ऑनलाइन ही आप चीज़ें बुक कर सकते हो statue of unity की एप्लीकेशन से, जो आप स्क्रीनशॉट मतलब मैंने स्क्रीनशॉट रखा है, आप देख पाओगे। आप ये भी ध्यान में रखिए list of prohibited items and also the cancellation policy of tickets. तो ये सभी चीज़ें भी आप ध्यान में रखिए चाहिए, आपको पता होने चाहिए कि टिकट्स कैंसिलेशन करने से आपका रिफंड आएगा या नहीं। आप मतलब अलग अलग पॉलिसीज़ है, तो आप टिकट बुक करते टाइम भी आप वो पॉलिसीज़ पढ़ सकते हो। तो statue of unity के वेबसाइट पे आप स्पेशल इंस्ट्रक्शंस पढ़ के ज़रूर चाहिए।
चाहिए।
मेरा फोर्थ पॉइंट है do check the atmosphere, the weather conditions, कि आप वो वेदर में वहाँ पे घूमने जा सकते हैं या नहीं। तो हम लोग गए थे मानसून सीज़न में, तो हम लोग ऐसे सीज़न में गए थे जब मतलब मानसून सीज़न ही थी, बट वो टाइम पे बारिश ही नहीं गिर रही थी और एटमॉस्फेयर भी बहुत ही सुहाना था। तो वो टाइम पे वहाँ पे स्टे में बहुत ही मज़ा आता है, वहाँ पे घूमने के लिए बहुत ही मज़ा आता है।
मेरा
फिफ्थ पॉइंट है how to go there. Like आप अपनी पर्सनल व्हीकल, पर्सनल कार से जा सकते हैं, आप बाय बस से जा सकते हैं, आप बाय ट्रेन से जा सकते हैं। तो बाय कार की बात करूँ तो वडोदरा टू मैं वडोदरा से बात करूँगी। तो आप अगर बाय कार जा रहे हैं तो वडोदरा टू यूनिटी 90 किलोमीटर्स है, which cost you 1 hour 50 minutes, nearby 2 hours, via Gujarat State Highway 11 and Gujarat State Highway 63, and it will cost you 3 hours and minimum 100 kilometers via Gujarat State Highway 175. आप अगर बस में ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो nearest city to Unity is Rajpipla, which is the Narmada district and which is in the Narmada district and 25 kilometers away from the Sardar Sarovar Dam, which is Statue of Unity. So connectivity from Vadodara, Rajpipla आपको मिल सकता है बस के लिए भी और ट्रेन के लिए भी। तो ट्रेन के लिए आप वडोदरा से, अहमदाबाद से, राजपीपला से आप ट्रेन ले सकते हो। और अगर आप बाय एयर जा रहे हो फ्लाइट, तो आपका नियरेस्ट एयरपोर्ट वडोदरा रहेगा, सूरत रहेगा या फिर तो अहमदाबाद रहेगा।
अगर आप ट्रेन में जा रहे हो तो पहले से IRCTC website पे जाके ट्रेन्स फाइंड करिए, पूरी इंक्वायरी कीजिए, तो आप अपना डिसीज़न लीजिए आपको ट्रेन से जाना है, बस से जाना है या फिर कार से जाना है। My sixth point will be accommodation. तो आप कहीं पे भी घूमने जाते हो तो पहले अकोमोडेशन तो प्री बुक कर ही लेते हो, तो आप थोड़ा सा फाइंड कीजिए अपने बजट के हिसाब से। एक्चुअली मैं आपको ये पॉइंट भी बताना चाहूँगी कि statue of unity में मोस्टली अकोमोडेशन थोड़ा सा नॉर्मल अकोमोडेशन से कॉस्टली है, और जो statue of unity के खुद के जो अकोमोडेशन है, जैसे टेंट सिटी 1 हो गया, टेंट सिटी 2 हो गया एंड the other hotels, तो वो भी थोड़ा सा कॉस्टली है। तो वो आप अपने बजट के हिसाब से आप देख लीजिए कि आपको कौन सा चूज़ करना है। मैं थोड़ा सा रिटर्न पेपर में लिख के लाई हूँ, तो मैं आपको बता दूँ टेंट सिटी 1 के बारे में। तो statue of unity tent city 1 which is surrounded by the river Narmada, Vindhyachal and Satpura mountain range. The Tent City 1 is the luxurious tented accommodation. It has presidential villas, royal villas, royal cottages and premium cottages with all the modern amenities. I'll end. मैं आपको बताना चाहूँगी for Tent City 2, the Tent City Narmada उसका दूसरा नाम है, तो स्टैच्यू के पास है situated and it includes the comfortable accommodation with delicious cuisine. The tent have modern amenities like plush beds, exclusive furniture, AC and private washrooms. और अगर आप the other options के लिए आप जा सकते हैं तो the fun Sardar Sarovar resort, Ramada Encore, Statue of Unity eco camp है which is 9 kilometres away from the Unity. BR okay, the Grand City है, सॉरी the grand unity है, होटल रेवा है। तो बहुत सारी ऐसी अदर होटल्स भी है जो आपको अपने बजट में आ जाएगी। और सबसे कम में मैं आपको बताऊँ तो BRG budget stay है, वहाँ पे एक अकोमोडेशन का नाम है the BRG budget stay. तो वहाँ पे आपको 1000 या 1200 में पर नाइट वहाँ पे आपको मिल जाएगा अकोमोडेशन, which is मतलब लोवेस्ट है वहाँ पे। ये एक ही है, वो बहुत ही कम प्राइस में आपको अकोमोडेशन दे रहा है। आप ऐसा मत समझिए कि कम प्राइस है तो वहाँ की फैसिलिटीज़ अच्छी नहीं होगी, वो बहुत ही अच्छी थी। Actually we stayed over there at BRG budget stay. हमारा जो वहाँ पे जाने का प्लानिंग है वो बहुत ही अचानक हुआ था और just because of the weekend time तो वहाँ पे मोस्टली अकोमोडेशन फुल थे, we did not get any accommodation. तो वहाँ पे थोड़ा सा हमें हमारा रेफरेंस था BRG budget stay में, तो वहाँ पे हमने कांटेक्ट करके ये एक रूम वन नाइट के लिए हमने वहाँ पे स्टे किया था। तो हम वहाँ पे 2 नाइट्स के लिए रहे थे और टोटली हमें फुल 2 डेज़ मिले थे वहाँ पे घूमने के लिए। तो हमने वो 2 डेज़ में जो भी प्लेसेस कवर कर पाए तो वो हमने वहाँ पे कवर की थी।
तो आप अकोमोडेशन इस अपने हिसाब से मतलब चूज़ कर सकते हो। ये मैंने थोड़े से ऑप्शंस आपको बताए। नाउ मेरा सेवेंथ पॉइंट है टिकट बुकिंग, वो जो कि लास्ट पॉइंट है। तो यहाँ पे टिकट बुकिंग, आप अगर statue of unity SoU घूमने जा रहे हो, SoU Statue of Unity, it is the short form SoU। तो अगर आप SoU घूमने जा रहे हैं तो आप टिकट बुक करोगे, पर ऑफलाइन टिकट यहाँ पे बुक नहीं होती है, सभी चीज़ें ऑनलाइन है। आप SoU की जो एप्लीकेशन है तो वो आप डाउनलोड कर सकते हो, तो वो डाउनलोड करके आप वहाँ से इमीडिएटली आपकी टिकट बुक करवा सकते हो। तो टिकट बुक करने के लिए भी आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी होगी जो मैं आपको बताना चाहूँगी, which is on the written paper. So there are 4 options in tickets, choose suitable one for you. So the first one is a basic entry ticket, SoU entry ticket in application. This doesn't include viewing gallery. इसकी कॉस्ट रहेगी एडल्ट के लिए 120 प्लस 30 रुपीज़ बस चार्जेस, तो हो गया 150 रुपीज़। तो a basic entry ticket, this doesn't include viewing gallery. Viewing gallery मतलब कि उनके जो हार्ट, जो स्टैचू है वहाँ पे हार्ट पे लेके जाते हैं, which is the last point. तो वहाँ से आप पूरा पैनोरामिक व्यू देख सकते हो पूरा kevadia dam का। तो वो आपको ये टिकट में नहीं मिलेगा, वो 150 रुपीज़ की टिकट है। तो ये लेके आप अंदर का म्यूजियम और ये सब देख सकते हो। तो इसमें क्या क्या इंक्लूड होता है, तो bus service, gallery, museum, sound and light show, valley of flowers, Sardar Sarovar dam. तो ये चीज़ें ये टिकट में इंक्लूड होती है। एडल्ट के लिए 150 रुपीज़ एंड चाइल्ड के लिए 60 रुपीज़। 3 इयर्स से 15 इयर्स तक चार्ज लगेगा, उससे बिलो के चाइल्ड पे चार्ज नहीं लगता है। And if you have book the Narmada tent city to stay then you not need to pay for a basic entry ticket. तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप नर्मदा टेंट सिटी में स्टे कर रहे हो तो आपको ये वाली टिकट लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो आप इजीली ये 150 रुपीज़ की टिकट से स्टैचू के अंदर जा सकते हो। उसके अंदर जो म्यूज़ियम है, जो गैलरी है सरदार वल्लभ भाई पटेल की, वो पूरी देख सकते हो। रात को जो 7 बजे sound and light and sound show होता है वो आप देख सकते हो। The second one is viewing gallery ticket, the second option है। तो ये SoU entry ticket included in it, मतलब जो 150 रुपीज़ की है तो इसके अलावा आपको 150 रुपीज़ की टिकट लेने की ज़रूरत नहीं है। 350 रुपीज़ में आप अंदर का जो ये सभी पॉइंट्स है कि bus service, gallery, museum, sound and light show, valley of flower, Sardar Sarovar dam, ये सब तो इंक्लूड होते ही है। उसके अलावा आप वहाँ पे एलिवेटर में बैठ के हार्ट तक जा सकते हो, ये 350 रुपीज़ की टिकट में। तो ये जो टिकट है व्यूइंग गैलरी टिकट उसका नाम है, which is observation deck view तक आपको लेके जाएगी। एडल्ट के लिए 350 रुपीज़ है और चाइल्ड के लिए 200 है। 3 के below child pay no cost. तो this takes you to a platform along the chest of the statue in high speed elevators. SoU की viewing gallery which is 500 feet above from the ground level, you can enjoy panoramic view of 256 kilometers long Sardar Dam with mountain range of Vindhyachal and Saputara on both sides. Bird's eye view of the surroundings of the site from almost 400 feet. तो ये हो गया हमारा statue of unity series का फर्स्ट वीडियो, जिसमें मैंने आपको टोटल 7 पॉइंट्स बताए कि वो 7 पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। तो SoU जाने से पहले आप ये वीडियो ज़रूर से देखिएगा पूरी। तो इसके बाद मैं टोटली पूरी प्लेसेस के हिसाब से वीडियो शेयर करूंगी। तो इसके बाद मैं शेयर करने वाली हूँ statue of unity के अंदर जो म्यूज़ियम है, जो गैलरी है और जो आपको ऑब्जर्वेशन डेक व्यू तक ले जाएगा एलिवेटर, तो वहाँ तक की वीडियो मैं आपको नेक्स्ट शेयर करने वाली हूँ। तो I hope कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। बने रहिए मेरे चैनल के साथ, Life Skill Forum के साथ, नई वीडियोस के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।